अस्सलाम अलेकुम आज हम सहरी के कुछ टिप्स लेकर आये हैं गर्मी शबाब पर है और अब के बार इंतिहानी रोजे होने वाले हैं हम अपने बच्चों से ये गुजारिश करते हैं कि सहरी के वक्त मैं कुछ टिप्स बता रही हूँ उसे जरूर इस्तिमाल करें उससे प्यास नहीं लगेगी और गलातर रहेगा और ठंडक मैसुस होगी इसको हम भी इस्तिमाल करते हैं इसलिए आपके साथ मैं ये शेयर कर रह तो सबसे पहले मैं बताऊंगी कि मैंने ये सब्जा होता है देखिए सब्जा इसको तुत्मलंगा भी कहते हैं काले बीज होते हैं शर्बत में भी हम इसको इसको इस्तिमाल करते हैं इसको हम रात में भीगा कर रखें रात में भीगा कर रखें और जब सहरी खा लें सहरी के के बाद हम इसे दो या तीन बड़े चम्मच दूद में अब नहीं पीते हैं तो पानी में डालकर थोड़ी सी शक्र दालकर इसे पी जाएं सही खतम होने के बाद एंड करने के बाद तो इससे क्या होगा कि डाजेशन भी अच्छा रहेगा प्यास भी नहीं लगेगी और ठंडक मैसुस होगी आपको दिन बर और आपका रोजा आसानी से पीतेगा अब यह हो गया आप सेकेंड टिप बताती हूं मैं कि यह है कर सौंफ और यह खड़ी शक्क और यह इलाइची है तो अगर आप इस तीनों का पाउडर बना के रख ले और दो चम्मच सहीरी खतम होने के बाद दो चम्मच पानी के साथ पी ले इससे भी आपको ठंडक मैसुस होगी और गलातर रहेगा और डाजेशन के लिए अच्छा है और एनरजी भी बोडी में र धाते हैं कarna करो यह दही है दही है यह इलैची दाना करे रहाकर तो चम्मच दही और दो दाने हमित के यह तो और कर उसमें मिलाकर और इसको खा जाएगे इलाइची का पाउडर बना के रख लीजिए थोड़ी सी दहीलो तीन चार चम्मच खाने के बाद और इलाइची का दाना उसमें मिलाओ और थोड़ी से शक्कर मिलाकर पी जाओ फिर पानी पी जाओ इससे भी एकदम ठंडक मैसुस इसलिए आम यह तिप्स बता रहें यह आजमाया हुआ टिप्स हैं इससे आप आजमाया तो इलाइची और दहीर और शक्कर को स्तिमाल करें अपने सहरी के बाद्याम,其實 फैय कि गोन कटिला मिलता है यह बाजा ने मिलता है यह आयुरटरिक दवा एक मिलती है वहाँ पर गोन कटीला मिलता है इसे आप ले लीजिए इसे रातने भीगा दीजिए इसे रातने भीगा कर एक कप दूद में शक्कर डालके पी लीजिए यह बहुत ही ताकतवर इलाइची, शक्कर, इसमें से जो भी आपको पसंद आए, जो भी अच्छा लगे, जो भी अवेलिबल हो, आप इस्तिमाल करें, यह सब फायदे मंद हैं, और आपको प्यास से दूर रखेंगी, गलातर रखेंगी, और जिसमें तवानाई भर देंगी, और ठंडक महिसुस तो आप लाइक करें, और रमदान में इस टिप को जरूर इस्तिमाल करें, और दूसरों तक शेर करना ना भूले, और दूआ में जरूर याद रखेंगी, शुक्रिया